हलो फ्रेंड्स आपका हमारे इतमें बहुत बहुत स्वागत है आज कि इस वीडियो में मैं आपको वर्ट्सअप के टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा तो आज मैं आपको वर्ट्सअप का ट्रिक्स है बताऊंगा कि अगर आप अपनी डिवाइस के ओपर दूसरे डिवाइस क देखना चाहते हैं तो आप कैसे देख सकते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं जिस डिवाइस के ऊपर आपने दूसर्डिवाइस के मैस्जिस देखने हैं तो आपको क्या करना है उस मुबाइल में एक application को इंस्टॉल कर लेना है तो application को install करने के लिए सबसे पहले हम play store में चलते हैं तो चलिए मैं play store के उपर चलता हूँ तो जब मैंने play store को open किया तो आपके सामने वर्ट सा एक application आ रही है आप देख सकते हैं कि मैंने पहले से ही install कर रखी है तो आप इस application को install कर लिजिए और install करने के बाद मैं इसे open करता हूँ तो यह देखिए friends यहां approach advertisement आ गई है मैं इसे skip कर देता हूँ तो skip होने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक QR code आ गया है जैसे कि हमने इस device के messages देखने आ है तो इस device में हम क्या करेंगे इस device में सबसे पहले हम वर्टसब में जाएंगे तो मैं इसका वर्टसब ओपन कर लेता हूँ तो वर्टसब ओपन करने के बाद जैसे कि यहां पर एक message आ है तो यह एक message हमारी device के उपर आ जाएगा तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे तो आपको क्या करना है यहां से यह बटने है आपको इसके उपर क्लिक करना है जब आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने WhatsApp Web की option आ रही है आपको इसके उपर क्लिक करना है तो जब आप इसके उपर क्लिक करेंगे इस device के उपर आ गया है तो आप देख सकते हैं कि जो ये message था वो हमारी इस device के उपर आ गया है तो friends इस तरीके से उसका profile picture सभी messages उसके content सब कुछ हमारे mobile के उपर आ गया है जो भी आगे WhatsApp के messages होंगे वो सभी मुझे अपने device के उपर देखेंगे और इस वीडियो को share कीजिए जो कि दूसरों को भी इसके बारे में पता चल सके आपका बहुत बहुत धन्यवाज वीडियो देखने के लिए